हम सीख रहे हैं Tally Prime के अंदर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन का अकाउंटिंग। ये पार्ट थ्री है। मैं अंकित आप सभी का स्वागत करता हूँ। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएँ ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। यदि आप भी चाहते हैं Tally Prime को कंप्लीट सीखना, वो भी एडवांस टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ, तो आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर Tally Prime एडवांस वाले सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। Deepak open a new bank account in Union Bank. Deepak क्या कर रहा है, एक नया बैंक अकाउंट ओपन करा रहा है यूनियन बैंक के अंदर एंड डिपॉजिट अमाउंट टू लाख, और उसमें दो लाख रुपए डिपॉजिट कर रहा है, मतलब रख रहा है। तो दो लाख रुपए यहाँ पर बैंक में डिपॉजिट कर दिए। ध्यान से सुनिएगा, यूनियन बैंक के अंदर पहले हमने लोन लिया था, वो अलग अकाउंट था, और यूनियन बैंक में ही अभी हम एक नया अकाउंट ओपन कर रहे हैं और ये सेविंग अकाउंट है। अभी फ़िलहाल सेविंग अकाउंट ही रखेंगे बिजनेस के लिए, लेकिन सेविंग अकाउंट के लिए ओपन किया है फ़िलहाल। तो हमें यहाँ पे देखना है कि हमने यूनियन बैंक में दो लाख रुपए डिपॉजिट कर दिए अकाउंट ओपन करके, और ये एंट्री होगी कॉन्ट्रा वाउचर में। अगर आप बैंक से कैश निकाल रहे हैं या फिर बैंक में कैश जमा करा रहे हैं, ये सारी की सारी एंट्री कॉन्ट्रा वाउचर में होती है, ये आपको पता होनी चाहिए। याद रखिए, कॉन्ट्रा वाउचर में cash into bank and bank into cash, ये सारी चीज़ें होती है। सो आते हैं अब Tally Prime के अंदर और इस एंट्री को कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। Tally Prime पे आने के बाद यहाँ पर आपको दिख रहा है जो मैंने सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के लिए कंपनी बनाया था डीसीआई कंप्यूटर क्लासेस, ये अभी ओपन है। आपको आ जाना है डायरेक्टली वॉचर्स में। वॉचर्स में आने के बाद यहाँ पर एफ फोर करके कॉन्ट्रा वॉचर खोलना है। यहाँ पर मेरा कॉन्ट्रा वॉचर पहले से खुला हुआ है। यहाँ पर हम कैश सेलेक्ट करेंगे। कैश सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको दिख रहा है करंट बैलेंस, जो कि मेरे पास कैश में चार लाख रुपया है और दो लाख रुपया हम बैंक में डिपॉजिट करेंगे। यहाँ पर हम दो लाख डाल देंगे, उसके बाद इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पर मुझे एक लेज़र क्रिएट करना है, जो कि यहाँ पर होगा यूनियन बैंक अकाउंट के नाम से। क्रिएट में आते हैं और इंटर करते हैं। यहाँ पर मैं लेज़र बना लेता हूँ। यूनियन बैंक अकाउंट लिखने के बाद इंटर करेंगे। अंडर ग्रुप आपका बैंक अकाउंट रहेगा, यहाँ से हम बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अकाउंट नेम आप डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा है अकाउंट होल्डर नेम, जो कि कंपनी का नाम है वही आ रहा है। अकाउंट नंबर वगैरह है तो आप इसको डालिए। अभी ये सारी चीज़ों को हम स्किप करते हैं और कंट्रोल ए करते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा है मेरा अमाउंट आ चुका है यूनियन बैंक में, करंट बैलेंस आपको दिख रहा है। इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद ये सारी चीज़ों को आपको इंटर करना है। यहाँ पर कहीं कुछ नहीं करना है अभी।
इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आता है नरेशन लिखने का, तो आप यहाँ पर नरेशन लिख सकते हैं, open a new bank account in Union Bank and deposit amount two lakh, ये आप लिख सकते हैं यदि आपको लिखना है तो। इसको अभी हम अभी स्किप करते हैं और ये एंट्री हो चुका है। आइए अब नेक्स्ट एंट्री देखते हैं क्या है। मैं आता हूँ अपने प्रेजेंटेशन पर। नेक्स्ट एंट्री आपको यहाँ पर दिख रहा है जो कि है परचेज का। Purchase furniture of rupees twenty five thousand for classroom from Ajay furniture on credit. उधार बेसिस पे यहाँ पे हम अजय फर्नीचर से सामान खरीद रहे हैं जो कि फर्नीचर का है। Following details invoice number A zero two और उसका GST नंबर दिया हुआ है। यहाँ पर GST अप्लीकेबल रहेगा जो कि invoice में 18% काटा गया है। पहले आपका पच्चीस हज़ार का सामान है, उसके ऊपर अलग से आपका 18% टैक्स लगा है, ये आपका इंक्लूड नहीं है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। नीचे आपको एंट्री दिख रहा है, परचेज वॉचर का शॉर्टकट की एफ नाइन होता है। क्रेडिट में आपका अजय फर्नीचर रहेगा, अंडर ग्रुप आपका sundry creditor and then DR में आपका फर्नीचर रहेगा और इसका अंडर ग्रुप आपका फिक्स एसेट्स होगा। आप इसका एंट्री जनरल में भी कर सकते थे, बट यहाँ पर अभी देखिए GST है, इसीलिए मैं इसका एंट्री परचेज में कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको दिख रहा है कि फर्नीचर के अंदर कौन-कौन सा हम सामान खरीद रहे हैं। ऑफिस टेबल खरीद रहे हैं जिसका अमाउंट पड़ रहा है five thousand and then next खरीद रहे हैं office chair, student chair ten piece जो कि पचहत्तर हज़ार रुपये का पड़ रहा है। और यहाँ पर स्टूडेंट कंप्यूटर डेस्क खरीद रहे हैं जो कि मेरा यहाँ पर दस हज़ार पाँच सौ का पड़ रहा है। तो इसको कैसे एंट्री करेंगे, मैं आता हूँ Tally Prime के अंदर। Tally Prime पे आने के बाद यहाँ पर हम एफ नाइन करके परचेज खोल लेंगे। परचेज खोलने के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है नेम ऑफ आइटम। तो अभी तो हम लोग आइटम सेल वगैरह नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर मोड चेंज करना होगा। उसके लिए यहाँ पर हम कंट्रोल एच करेंगे। कंट्रोल एच करने के बाद यहाँ से हम कर लेंगे अकाउंटिंग invoice. अकाउंटिंग invoice करने के बाद यहाँ से हम इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको सप्लायर invoice नंबर दिख रहा है, यहाँ पर आपको सप्लायर invoice नंबर लिखना है जो कि था मेरा ए जीरो टू। उसके बाद इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पर डेट आ चुका है। फिर इंटर करते हैं। यहाँ पर आपको पार्टी अकाउंट नेम बनाना होगा, तो अल्ट सी करेंगे। अल्ट सी करने के बाद नाम उसका है अजय फर्नीचर, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं अजय फर्नीचर। लिखने के बाद आपको इंटर करना है। अंडर ग्रुप हो जाएगा आपका सन्ड्री क्रेडिटर। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ डिटेल में, आपको ध्यान से देखना है। Maintain balance bill by bill को यस रखना है। उसके बाद यदि आपको उसका एड्रेस पता है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। अभी हम इसको स्किप करते हैं। नीचे आपको यहाँ पर पैन नंबर मांग रहा है, तो आपके पास GST नंबर यदि है तो आपके पास पैन नंबर होगा, यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं। यहाँ पर हम नीचे GST नंबर डाल लेते हैं, ten A S D P S one two three four and then D one Z two. उसके बाद वन टू जेड. उसके बाद इंटर करेंगे। यहाँ पर पैन नंबर भी हो चुका है, GST नंबर भी हो चुका है। ये सारी चीज़ें मैं आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, ये GST नंबर ओरिजिनल नहीं है। इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद एक्सेप्ट कर लेंगे। ये सारी चीज़ों को कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद पार्टिकुलर में आपको यहाँ पर फर्नीचर बनाना होगा जो कि फिक्स एसेट्स है। अल्ट सी करेंगे, अल्ट सी करने के बाद यहाँ पर लिख देते हैं फर्नीचर। फर्नीचर लिखने के बाद इंटर करेंगे, जो कि यहाँ पे फिक्स एसेट्स रखेंगे। उसके बाद इंटर, इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखना है। नीचे आपको दिख रहा है लिखा हुआ है GST अप्लीकेबिलिटी, यहाँ पर आपको अप्लीकेबल रहने देना है। इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद नीचे यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है GST रेट डिटेल, यहाँ पर आपको स्पेसिफाइड डिटेल here select करना है। उसके बाद इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद टैक्सेबल रहने देंगे। यहाँ पर आपको GST रेट डालना है, तो यहाँ पर हम 18% डालते हैं, जो कि 18% था। उसके बाद इंटर करेंगे, यहाँ पर गुड्स ही रहने देंगे क्योंकि इसको हम यूज करने के लिए ख़रीद रहे हैं काफ़ी टाइम तक, इसको बेचना नहीं है। इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद इसको एक्सेप्ट कर लेंगे कंट्रोल ए से। तो यहाँ पर बन चुका है। उसके बाद यहाँ पर हम अमाउंट डाल देंगे, जो भी अमाउंट था पच्चीस हज़ार लिख देते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पर आप एक चीज़ देखिए, जो मैंने इसके अंदर में सामान खरीदा था वो तो यहाँ पर ऐड हुआ ही नहीं। उसको ऐड करना है तो करेंगे क्या, यहाँ पर सबसे पहले एक ऑप्शन को इनेबल करना होता है। सबसे पहले एफ ट्वेल्व करेंगे। एफ ट्वेल्व करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे दिख जाएगा लिखा हुआ है provide additional description for ledger. आप ध्यान से देखिए, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। एडिशनल डिस्क्रिप्शन फॉर लेजर, इसको आपको यस करना है। यस करने के बाद इंटर करेंगे, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करेंगे। इससे होगा क्या मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर जब आप सामान के पास आएंगे और इंटर करेंगे तो यहाँ पर एक डिस्क्रिप्शन फॉर लेजर का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं आपने क्या-क्या सामान खरीदा। तो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं। ऑफिस टेबल था मेरा फाइव थाउजेंड का, तो यहाँ पर हम अमाउंट भी लिखते जाते हैं, जिससे क्या होगा कि वहाँ पे दिख जाएगा। इंटर करेंगे। नेक्स्ट हमने खरीदा था ऑफिस चेयर, ऑफिस चेयर था मेरा दो हज़ार रुपये का, यहाँ पर हम लिख देते हैं दो हज़ार। उसके बाद इंटर करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट हमने खरीदा था स्टूडेंट चेयर, जो कि था दस पीस और इसका अमाउंट पड़ा था सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यहाँ पर हम लिखते हैं। एंड देन नेक्स्ट हमने खरीदा था स्टूडेंट कंप्यूटर डेस्क, जो कि हमको पड़ा था टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, यहाँ पर हम टाइप कर लेते हैं। उसके बाद अब मेरे पास कोई सामान नहीं है, इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद नेक्स्ट सामान ऐड करने का ऑप्शन आता है, इसको छोड़ देते हैं, फिर इंटर करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सारा आ चुका है। इंटर इंटर करके इस सारे को एक्सेप्ट करेंगे। नेक्स्ट ऐड करना है तो आप कर सकते हैं यहाँ से, मुझे नहीं करना है, इंटर करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट लेजर ऐड करने का ऑप्शन आता है। यहाँ पर देखिए मेरा C G S T and then S G S T बना हुआ है। यदि आपका नहीं बना है तो आप बना सकते हैं। आपको पता है कि इसका अंडर ग्रुप क्या होता है। यहाँ पर हम सी जी एस टी सेलेक्ट करके इंटर करेंगे।
इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा है मेरा टैक्स कट चुका है एंड then उसके बाद एस जी एस टी सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर मेरा एस जी एस टी का भी टैक्स कट चुका है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम बना सकते हैं। नीचे आपको दिख रहा होगा twenty nine thousand five hundred का पूरा बिल बना है, जिसमें कि पच्चीस हज़ार का सामान है प्लस बाकी का जो भी आपको दिख रहा है अमाउंट चार हज़ार पाँच सौ, ये आपका टैक्स कटा है अठारह परसेंट के हिसाब से। इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद new reference and then enter करते चलना है। नरेशन आप लिख सकते हैं purchase goods for Ajay furniture on credit, ये आपको लिखना है तो लिख सकते हैं, अभी हम छोड़ देते हैं। इंटर करके इसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो आप लोगों ने इस वीडियो में सीखा कैसे हम लोग सामान को परचेज करेंगे सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, कैसे हम लोग एक नया अकाउंट खोलेंगे किसी भी बैंक में, कैसे हम लोग अमाउंट डालेंगे बैंक के अंदर, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.